सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल का नाम है agri coaching by Vikas sir. आज हम जो लेके आए हैं प्रैक्टिस संख्या तीन है, जो कि टीजीटी और पीजीटी के लिए यह प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। इसमें 125 क्वेश्चन हल कराए जाएंगे जो आपके टीजीटी पीजीटी आने जो आने वाला जो एग्ज़ाम है उसमें काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, काफ़ी अधिक मात्रा में ये सहायता करेगा। चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो अधिक से अधिक सब्सक्राइब कराने की कोशिश करिए। चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन कह रहा है कौन सा रसायन जो विपरीत लिंग के कीट को आकर्षित करता है? ठीक है, फेरोमोन, हार्मोन्स या एलोमोन्स या कैरोमोन्स। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए कौन सा ऐसा जो है रसायन है जो विपरीत लिंग के कीटों को आकर्षित करता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फेरोमोन जो होता है ये विपरीत लिंग के जैसे इसमें नर को आकर्षित करने का काम करता है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए पहला ऑप्शन इसमें सही है। दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी किसान खाद है? काफ़ी इंपॉर्टेंट और मोस्ट क्वेश्चन है। तो इसमें से आपको बताना है कौन सी किसान खाद है। पहला ऑप्शन है अमोनियम सल्फेट, दूसरा है यूरिया, तीसरा कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को क्या कहते हैं? कहते हैं किसान खाद कहा जाता है। ठीक है, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है एंडोप्लास्मिक एरिकुलम उपस्थित होता है जीवाणु में, विषाणु में या शैवाल में या इनमें से सभी में। तो एंडोप्लास्मिक एरिकुलम जो होता है किसमें उपस्थित होता है मेरे दोस्त? ये शैवाल में उपस्थित होता है, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकतर आपको टीजीटी और पीजीटी के एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है जीवाणु भोजी विषाणु है। ठीक है, आपको बताना है जीवाणु भोजी विषाणु कौन सा इसमें से शैवाल विषाणु, जीवाणु विषाणु, कवक विषाणु और प्रोटोजोआ विषाणु। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जीवाणु विषाणु जो होता है ये जीवाणु विषाणु भोजी होता है। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन इसका सेकंड ऑप्शन जो होता है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है निम्नलिखित में से ग्लिसराइड कौन है? ठीक है, आपको बताना है इसमें से कौन सा ग्लिसराइड है। नारियल का तेल, मिट्टी का तेल, प्रमुख तेल और केटेचोल। तो इसमें से आपको बताइए ग्लिसराइड कौन सा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जो नारियल का तेल होता है ये ग्लिसराइड होता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे।
क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जामों में देखा गया है। पूछ रहा है सेल का जीवित होना जरूरी नहीं है, ठीक है, बिंदु स्राव के लिए, वाष्पोत्सर्जन के लिए, वाष्पन के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि वाष्पन के लिए सेल का जीवित होना जरूरी नहीं है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है किस प्रकार के पौधों में रात्रि के समय रंध्र खुलते हैं, ठीक है, बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है, जितने भी कोई भी आप कंपटीशन एग्रीकल्चर के एग्जाम दे रहे हैं तो इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है, और ये जो क्वेश्चन है इस प्रकार के बहुत बार एग्जामों में देखा गया है, ठीक है। इसमें पहला ऑप्शन है कैम्प पौधों में, दूसरा है सी वन पौधे में, तीसरा है सी फोर पौधों में, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि रात्रि के समय रंध्र किसमें खुलते हैं, कैम्प पौधों में खुलते हैं। तो ए ऑप्शन जो है फर्स्ट वाला एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है पौधों में बिंदु स्राव किसके द्वारा होता है, रंध्रों के द्वारा, हाइड्राथोड्स के द्वारा, या फर्स्ट और दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्राथोड्स के द्वारा क्या होता है, बिंदु स्राव इसके द्वारा होता है, ठीक है, पौधों में, ये आप याद रखेंगे। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है प्रकाश शोषण किसके द्वारा रुक जाता है, ठीक है, two four D, two four डाइना ट्रोफिनॉल या सी एम यू द्वारा, या हाइड्रोक्सी सल्फोनेट्स द्वारा, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों ये सेकंड वाला, ठीक है, सी एम यू और डी सी एम यू, इसके द्वारा क्या होता है, प्रकाश शोषण रुक जाता है। तो सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। क्वेश्चन नंबर दस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूछ रहा है ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया किस केवल होती है, ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया केवल होती है किसमें होती है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ठीक है, या फर्स्ट और दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया केवल होती है किसमें, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में भी होता है और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, दोनों में होता है। तो ये हमारा जो थर्ड ऑप्शन दिया है, फर्स्ट और थर्ड सेकंड, ये दोनों होता है, ठीक है, यानी कि उपस्थिति में भी होगा और अनुपस्थिति में भी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है अलैंगिक प्रजनन संबंधी है, ठीक है, स्वनिषेचन से, परनिषेचन से, असंगजनन से या संगजनन से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों असंगजनन से क्या अलैंगिक प्रजनन संबंधित है, ठीक है, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है स्वपरागण संबंधित है, किससे संबंधित है ये आपको बताना है, परनिषेचन से, भिन्न काल पक्वता से, स्वनिषेचन से या स्व अनिषेचन उभयलिंगता से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि स्व स्वनिषेचन से, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है पेनिसिलिन प्रभाव डालता है, ठीक है, आपको बताना है पेनिसिलिन प्रभाव किस पे डालता है, कोशिका भित्ति पर, कोशिका झिल्ली पर, आरएनए पर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि कोशिका भित्ति पर, ठीक है, पेनिसिलिन किस पर प्रभाव डालता है, कोशिका भित्ति पर प्रभाव डालता है, यानी फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है सीनोसिटिक कवक तंतु पाया जाता है, ठीक है, सीनोसिटिक कवक तंतु पाया जाता है एस्किटो एस्कोमाइकोटिना में, ड्यूटेरोमाइकोटिना में या मेस्टिकोमाइकोटिना में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मेस्टिकोमाइकोटिना में क्या सीनोसिटिक कवक तंतु पाया जाता है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कौन सा रोग कवक एक चक्रीय होता है, ठीक है, आपको बताना कौन सा रोग कारक एक चक्रीय होता है, पक्सीनिया, अस्टिलेगो, फाइटोप्थोरा या अल्टरनेरिया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त पक्सीनिया, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है प्रभात एक अल्प अवधि वाली प्रजाति है, ठीक है, प्रभात एक अल्प अवधि वाली प्रजाति है, ये आपको बताना है किस फसल की प्रजाति है, मूंग की है, उड़द की है, अरहर की है या चना की है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि प्रभात फर्स्ट जो है ये एक अरहर की प्रजाति है, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ रहा है नीलम एक प्रजाति है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है नीलम। तो ये बताना है किसकी वैरायटी है, पपीता की है, आम की है, अंगूर की है या सेब की है। तो आप लोग जानते हैं नीलम एक प्रजाति किसकी है, मैंगो की है, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पर। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है जूट की खेती वाले क्षेत्रों में किसकी जगह सामान्यतः वैकल्पिक फसल है, ठीक है, गन्ना की, गेहूं की, कपास की, धान की। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जूट की जगह धान, ये फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है मूंगफली की फसल में जब खूंटियां मिट्टी में वृद्धि करती हैं तो वे बनाती हैं, क्या बनाती हैं, जड़ें बनाती हैं, तने बनाती हैं, कंद बनाती हैं या फलियां बनाती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फलियां बनाएंगी, ठीक है। मूंगफली की फसल में जब खूंटियां मिट्टी में वृद्धि करती हैं तो क्या बनाती हैं, फलियां बनाती हैं। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कोई भी आप एग्जाम देंगे एग्रीकल्चर का, चाहे बीएससी एंट्रेंस के लिए, चाहे एमएससी एंट्रेंस के लिए, चाहे पीएचडी के लिए, ठीक है, उसमें से ये जनरल एग्रीकल्चर हमेशा पूछे जाते हैं। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पर।
यहाँ आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीस नंबर पूछ रहा निम्नलिखित में से किसको आग से सुखाया जाता है। ठीक है, चबाने के तंबाकू को, चुरुट तंबाकू को, बीड़ी तंबाकू को या हुक्के तंबाकू को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा संभावना रहती है एग्जाम में पूछने की। तो किसको आग से सुखाया जाता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि चबाने वाले जो तंबाकू होते हैं उसको आग से सुखाया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है दलहनी फसलें फसल प्रणाली के लिए उपयुक्त होती हैं, वे हैं कम समय वाली फसलें, रोगरोधी फसलें, लंबे समय वाली फसलें या नमी दबाव रोधी फसलें। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कम समय वाली फसलें। फर्स्ट ऑप्शन एकदम इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर। क्वेश्चन नंबर बाईस काफ़ी इजी और आसान है, कोई भी ये बता सकता है कि गेहूं एक है, गेहूं है एक क्या है, नगदी फसल है, खाद्यान्न फसल है, आच्छादित फसल है या इनमें से कोई नहीं। तो जानते हैं गेहूं एक प्रकार का खाद्यान्न फसल है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है कि शरदकालीन गन्ना किस माह में बोया जाता है, फरवरी मार्च में, जुलाई में, अक्टूबर में या दिसंबर में। तो शरदकालीन गन्ना जो है इसकी बुआई कब की जाती है, इसकी बुआई करते हैं अक्टूबर के महीने में। ये आप याद रखेंगे, अक्टूबर के महीने में शरदकालीन गन्ने की बुआई की जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौबीस पर। क्वेश्चन नंबर चौबीस कह रहा है गेहूं की फस गेहूं की समय पर बुआई के लिए बीज दर कितनी होनी चाहिए, पचहत्तर किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, एक सौ पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या एक सौ पचास किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। समय पर अगर बुआई कर रहे हैं तो गेहूं की इतनी बीज की आवश्यकता होती है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है गेहूं में सिंचाई के लिए सर्वाधिक क्रांतिक अवस्था कौन सी है, सी आर आई अवस्था, पुष्पन अवस्था, दुग्ध मिल्किंग स्टेज या दाने पकना। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप लोग जानते हैं गेहूं की सिंचाई के लिए सर्वाधिक क्रांतिक अवस्था जो होती है सी आर आई अवस्था, जिसको क्राउन रूट इरिगेशन के नाम से बोला जाता है, इसमें ये सबसे अच्छी मानी जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस कह रहा है भारत में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना हुई थी बम्बई में, पोर्ट ब्लेयर में, पांडिचेरी में या फ्रांस में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पांडिचेरी के अंदर। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्ताईस काफ़ी इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है, पूछ रहा है आत्मा संबंधित है। ठीक है, ये बताना है आपको आत्मा संबंधित है किससे, एन ए आर पी से या एन ए ए आर से या एन आर ई पी से या इनमें से कोई नहीं। तो आत्मा किससे संबंधित है, आत्मा इनमें से किसी से भी संबंधित नहीं है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कह रहा है कि अल्बर्ट मेयर का नाम संबंध है या अल्बर्ट मेयर जो है ये किससे संबंधित है? नीलखेड़ी विकास परियोजना से, फिरका विकास परियोजना से, इटावा अग्र अग्रगामी परियोजना से या श्री निकेतन परियोजना से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्री निकेतन परियोजना से। कौन से वैज्ञानिक इससे संबंधित है? अल्बर्ट मेयर का नाम है, ठीक है। यह एक प्रकार की परियोजना आई थी अल्बर्ट अल्बर्ट मेयर्स के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है भारत में सहकारी खाद्य समितियों का अधिनियम पारित हुआ था, कौन से सन में पारित हुआ था ये आपको बताना है, उन्नीस सौ दो में, उन्नीस सौ चार में, उन्नीस सौ छह में या उन्नीस सौ बारह में। तो भारत में सहकारी खाद्य समितियों का अधिनियम जो पारित हुआ था वो किस सन में पारित हुआ था? वो उन्नीस सौ चार में पारित हुआ था, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस पर। क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है दूध दोहने का सर्वोत्तम विधि कौन सा है? मकलिंग विधि, फिस्टिंग विधि या स्ट्रिपिंग विधि या इनमें से कोई नहीं। तो दूध दोहने का सबसे अच्छा जो तरीका माना जाता है वो फिस्टिंग विधि माना जाता है, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस पर। क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है कौन सा जैविक उर्वरक नहीं है, ठीक है, इसमें से बताना है कौन सा एक जैविक उर्वरक नहीं है। मल्टीफ्लेक्स, पीएसबी, वर्मी कंपोस्ट या नेड नेड एफ, ठीक है, इनमें से बताइए कौन सा एक जैविक उर्वरक नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मल्टीफ्लेक्स जो होता है ये जैविक उर्वरक नहीं होता। बाकी जितने भी हैं पीएसबी हुआ, वर्मी कंपोस्ट हुआ और नेडेफ हो गया, ये सब जितने होते हैं ये सब एक जैविक उर्वरक माने जाते हैं। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस पर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है जल भराव की स्थिति में धान की फसल किस रूप में नत्रजन प्राप्त करती है। काफ़ी इजी, काफ़ी सिंपल सवाल है। तो इसमें देख सकते हैं कि एन एच फोर आयन के रूप में या नाइट्रेट आयन के रूप में या एन एन ओ टू के आयन के रूप में या एन टू आयन के रूप में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि एन एच फोर आयंस के रूप में ये प्राप्त करती है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस कह रहा है कृषि वृद्धि दर में पशुपालन का कितना योगदान है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कृषि वृद्धि में वृद्धि दर में पशुपालन का कितना योगदान है, दस परसेंट है, बारह से पंद्रह परसेंट, सात से नौ परसेंट या छब्बीस परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि छब्बीस परसेंट योगदान है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है भारत में तीस गाय की दुग्धशाला पर प्रतिदिन कुल कितने दैनिक श्रम लगते हैं, आठ, छः, चार या दस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकेंड वाला छः, ठीक है, सेकेंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं पैंतीस पर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रतिदिन कितनी दुग्ध दुग्ध उपलब्ध होना चाहिए, ठीक है, यानी कि एक व्यक्ति को प्रतिदिन कितना दूध लेना चाहिए, एक सौ उनतीस ग्राम, दो सौ उनतालीस ग्राम, दो सौ चौरानवे ग्राम, दो सौ छियालीस ग्राम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन दो सौ चौरानवे ग्राम, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस पर।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस कह रहा है जलोढ़ मृदाएं होती हैं। ठीक है, जलोढ़ मृदाएं क्या होती हैं ये आपको बताना है। जलोढ़ मृदाएं क्या होती हैं? स्तरीय मृदाएं होती हैं, अंतःस्तरीय मृदाएं होती हैं, स्तरीय मृदाएं होती हैं, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि स्तरीय मृदाएं होती हैं, जोनल मृदाएं होती हैं। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कह रहा है मृदा जिनमें पैंतीस प्रतिशत बालू, पैंतालीस प्रतिशत सिल्ट और बीस परसेंट कले हो तो वह मृदा होती है बलुई मृदा, दोमट मृदा या बलुई कले मृदा या बलुई कले मृदा। तो इस प्रकार की मृदा क्या कहलाती है? तो इस प्रकार की मृदा बलुई मृदा कहलाती है, लोम मृदा कहलाती है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है मृदा जिसका पीएच मान आठ पॉइंट पाँच से अधिक हो तो उसे क्या कहते हैं? अम्लीय मृदा कहते हैं, अम्ल लवणीय मृदा कहते हैं, या लवणीय क्षारीय मृदा कहते हैं, या क्षारीय मृदा कहते हैं। तो ऐसी मृदा को क्या कहते हैं? ऐसी मृदा को क्षारीय मृदा कहा जाता है, एल्काइन मृदा, एल्काइन सॉइल कहा जाता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतालीस कह रहा है दो अनुपात एक ट्राईफार्मिक फैलने वाले सिलिकेट क्लेज के धन आयन विनिमय क्षमता होती है। तो इसकी धन आयन क्षमता कितनी होती है? दो अनुपात एक की, तो पाँच से दस मैक प्रति सौ ग्राम में, अस्सी से एक सौ बीस मैक सौ ग्राम में, या बीस से चालीस मैक सौ ग्राम में, या दो, दो से पाँच मैक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उनतालीस का थर्ड ऑप्शन, यानी कि बीस से चालीस मैक प्रति सौ ग्राम में, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पर। क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है जाड़े में बोए जाने वाले गेहूं के लिए उपयुक्त मृदा का ताप तापक्रम होता है पाँच से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, पंद्रह से सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, बारह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड या पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पंद्रह से लेकर सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है अगर हम जाड़े में गेहूं की बुआई कर रहे हैं तब। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इकतालीस कह रहा है क्राइसेलिस क्राइसेलिस प्यूपा है बीटल्स का, मधुमक्खी का, मच्छर का या तितली का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि ये किसका प्यूपा है? तितली का है। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको क्या कहते हैं? क्राइसेलिस प्यूपा के नाम से जाना जाता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस पर। क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा बैगन का प्रारोह या फल बेधक है? ठीक है, इसमें से बताना है ब्रिंजल का जो बैगन का है शूट और फ्रूट बोरर कौन सा है, इसका वैज्ञानिक नाम यहाँ पे लिखा हुआ है वही आपको बताना है। पहला ऑप्शन है स्पोडोप्टेरा लिटुरा, उसके बाद दो सेकंड ऑप्शन रेफिडो पेल्पा फोविकॉलिस, उसके बाद ल्यूसिनोडस आर्बोनेलिस, उसके बाद न्यू एनोमेला स्पीसीज, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त ल्यूसिनोड्स आर्बोनेलिस, ठीक है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका वैज्ञानिक नाम होता है ये ब्रिंजल का, जो इसमें कीट लगता है शूट बुरर और फ्रूट बुरर, ठीक है। तो उसका ये वैज्ञानिक नाम यहाँ पे पूछा था। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 43 पर। क्वेश्चन नंबर तिरालीस कह रहा है इस स्लिपरी बेड का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, ठीक है। फ्रूट फ्लाई लेज के लिए, हेलरी कैट हेयरी कैटरपिलर्स के लिए, मैंगो स्टेम बोर के लिए या मैंगो मिलीबग के लिए। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि स्लिपरी बेड्स का प्रयोग किसके लिए करते हैं, मैंगो मिलीबग के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी फोर्थ वाला। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस कह रहा है मैगट्स का मुखांग किस तरह का होता है, ठीक है। आपको बताना है मैगट्स का मुखांग किस प्रकार का होता है। वाइट एगे एंड चोइंग होता है, या चुभाने और चूसने वाले होते हैं, या साइफनाकार होते हैं, स्पंजिंग होते हैं। तो चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बाइटिंग एंड चोइंग होता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पर। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कह रहा है पेल्पीजर आधारीय बीज है, ठीक है, मैंडिबल्स का है, मैक्सिलरी पेल्प का है, या लेबियर पेल्प का है, या लेब्रम का है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड मैक्सिलरी पेल्प का है, ठीक है। ये पेल्पिजर जो आधारीय भाग होता है ये सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छियालीस कह रहा है मूंगफली की खली में औसतन पाया जाता है। आपको बताना मूंगफली की जो खली होती है उसके अंदर कितने परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। सात पॉइंट तीन परसेंट नाइट्रोजन, दस पॉइंट पाँच परसेंट नाइट्रोजन, बारह पॉइंट चार परसेंट नाइट्रोजन या एक पॉइंट दो परसेंट नाइट्रोजन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सात पॉइंट तीन परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है मूंगफली की खली में। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं मेरे दोस्त क्वेश्चन नंबर सैंतालीस पर। अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं सैंतालीस पर। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है यूरिया में नाइट्रोजन पाई जाती है अमोनियम के रूप में, नाइट्रेट के रूप में, एमाइड के रूप में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एमाइड के रूप में यूरिया में नाइट्रोजन पाई जाती है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है डीनाइट्रिफिकेशन का अंतिम उत्पाद है, ठीक है। आपको बताना है डीनाइट्रिफिकेशन का अंतिम उत्पाद क्या है, एन ओ टू है या एन टू ओ है या एन टू है या N O two minus N two है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन एन टू, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एन टू है, ठीक है। डीनाइट्रिफिकेशन का अंतिम उत्पाद क्या है, एन टू होता है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास पर।
क्वेश्चन नंबर उनचास कह रहा है पोटेशियम क्लोराइड में पोटाश की मात्रा कितनी पाई जाती है? पैंतीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचास परसेंट या साठ परसेंट। ठीक है, आपको बताना पोटेशियम क्लोराइड में पोटाश की मात्रा कितनी परसेंट पाई जाती है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट अच्छा सवाल है। तो पोटेशियम क्लोराइड के अंदर साठ परसेंट पोटाश की मात्रा पाई जाती है, ये आप याद रखेंगे। चौथा ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचास, पचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है नाइट्रोजन उर्वरक अच्छी अनुक्रिया प्रदर्शित करते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है पूर्ण मात्रा बुआई के समय मृदा में मिलाने पर, दूसरा है पूर्ण मात्रा में दो भागों देने पर, तीसरा ऑप्शन है पूर्ण मात्रा तीन भागों में देने पर, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन पूर्ण मात्रा में तीन भागों में देने पर, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन पर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन कह रहा है आउट ब्रीडिंग है। ठीक है, आपको बताना आउट ब्रीडिंग क्या है, किस किस प्रकार के होती है। इसमें पहला ऑप्शन है दो विभिन्न नस्लों का, उसको आउट ब्रीडिंग कहते हैं, या दूसरा ऑप्शन है दो विभिन्न नस्लों के असंबंधित पशुओं का, तीसरा ऑप्शन एक ही नस्ल के दो असंबंधित पशुओं का, चौथा ऑप्शन है एक ही नस्ल के दो संबंधित पशुओं का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक ही नस्ल के दो असंबंधित पशुओं का। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बावन पर। क्वेश्चन नंबर बावन कह रहा है खाद्य पदार्थों में यूरिया का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जा सकता है? उच्च ऊर्जा प्रदान में, उच्च ऊर्जा दाना में, पर दूसरा ऑप्शन है निम्न ऊर्जा चारा में, तीसरा ऑप्शन है असली प्रोटीन के स्रोत में, चौथा ऑप्शन नॉन प्रोटीन नाइट्रोजन में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि नॉन प्रोटीन नाइट्रोजन में, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तिरपन पर। 125 क्वेश्चनों की सीरीज है, आप इसमें से देख सकते हैं आपको कितना आता है। ठीक है, आगे भी सीरीज हम बताए हैं, जितने भी क्वेश्चन टीजीटी और पीजीटी में आए हैं, पूरी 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 वीडियो इसमें एक प्लेलिस्ट बनी हुई है टीजीटी और पीजीटी के नाम पर, उस पर जाकर आप सारी की सारी वीडियो आसानी से आप लोग देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं तिरपन पर। क्वेश्चन नंबर तिरपन कह रहा है स्वच्छ दुग्ध उत्पादन हेतु किस प्रकार की धुलाई दुहाई बर्तन सर्वोपरि होते हैं। ठीक है, दूध धोने के लिए जो हम बर्तन प्रयोग में लेते हैं वो किस किस प्रकार के बर्तन होने चाहिए ये आपको बताना है। ठीक है, मिट्टी के बर्तन, डोम्प कुबेट का, साधारण टिन की बाल्टी या प्लास्टिक की बाल्टी। तो इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी डोम्ड बुकेट जो होते हैं, तो इस प्रकार के बर्तन का प्रयोग में लिया जाता है। ठीक है, डोम्ड बुकेट्स बर्तन का, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन पर। क्वेश्चन नंबर चौवन कह रहा है आयन से प्राप्त दुग्ध किस भाग में जीवाणुओं की संख्या सबसे अधिक होती है? अग्रिम दूध में, मध्य दुग्ध में, चुटकी दूध में या गुप्त अवस्था में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अग्रिम दूध, जो आगे दूध निकलता है पहली बार जैसे निकल आ जाता है तो उसमें जो आगे वाले मिल्क जो होता है इसलिए उसको निकाल दिया जाता है फर्स्ट दूध को, उसके बाद फिर धोने का काम किया जाता है। तो अग्रिम दूध जो होता है उसके अंदर जीवाणु की संख्या सबसे अधिक होती है, पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन पर।
क्वेश्चन नंबर पचपन काफ़ी इजी क्वेश्चन है, पूछ रहा गाय के आदर्श शुष्क काल होता है, ठीक है, गाय के आदर्श शुष्क काल ड्राई पीरियड कितने दिन का होता है? तीस दिन का, चालीस दिन का, साठ दिन का, अस्सी दिन का। इन चारों ऑप्शनों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा साठ दिन का, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पचपन का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? साठ, ठीक है। ड्राई पीरियड कितने दिन का होता है गाय का? साठ दिन का होता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन। क्वेश्चन नंबर छप्पन काफ़ी इजी क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन पूछा है। ऑपरेशन फ्लड योजना संबंधित है, ठीक है, किससे संबंधित है ऑपरेशन फ्लड जो होता है? कुक्कुट विकास से, डेयरी विकास से, या भूमि विकास से, या बाढ़ विकास से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छप्पन का, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। डेयरी विकास से संबंधित जो इसमें योजना है उसको ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है, जिसको वर्गीस कुरियन के नाम से भी जाना जाता है। ये मिल्क के जो वैज्ञानिक हैं, ऑपरेशन फ्लड इनके द्वारा चलाया गया था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन। क्वेश्चन नंबर सत्तावन कह रहा है बाड़े की धूल भरी हवा दूध से किस प्रकार का प्रमुख प्रदूषण ला सकती है, ठीक है। कॉलीफॉर्म जीवाणु प्रदूषण या परजीवी जीवाणु या खाद्य विषाक्तता प्रदूषण या बीमारी पैदा करने वाले जीवाणु प्रदूषण, ठीक है। इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बीमारी पैदा करने वाले जीवाणु प्रदूषक, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन कह रहा है कुक्कुट आहार में किस कुक्कुट आहार में निम्नलिखित में से कितना तंतु या फाइबर होना चाहिए, ठीक है। कुक्कुट आहार जो देते हैं मुर्गियों को तो उसमें तंतुमय यानी कि फाइबर वाला राशन कितना परसेंट देते हैं? पाँच परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट या पंद्रह परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच परसेंट राशन फाइबर वाला दिया जाता है। पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनसठ, क्वेश्चन नंबर उनसठ कह रहा है कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना कब प्रारंभ की गई थी? एक अप्रैल दो हज़ार एक को, एक जुलाई दो हज़ार एक को, एक अक्टूबर दो हज़ार एक को या एक जनवरी दो हज़ार एक को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों एक जुलाई दो हज़ार एक को कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना को प्रारंभ किया गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर साठ, क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है दसवीं पंचवर्षीय योजना में कितनी वार्षिक आर्थिक विकास दर का प्रस्ताव किया गया? दस परसेंट, साढ़े आठ परसेंट, नौ परसेंट या साढ़े नौ परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का, यानी कि फर्स्ट आंसर आठ प्रतिशत का प्रस्ताव किया गया था। पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ पर। क्वेश्चन नंबर इकसठ कह रहा है ट्रेनिंग एंड विजिट, इसको टी एंड वी के नाम से जाना जाता है, प्रोग्राम कब आरंभ किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर और सतहत्तर में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि इकसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिहत्तर और चौहत्तर में ट्रेनिंग एंड विजिट प्रोग्राम को आरंभ किया गया था, ठीक है। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बासठ, क्वेश्चन नंबर बासठ कह रहा है किसी पौधे की जड़ों की वृद्धि में कौन सा पोषक तत्व सहायक होता है? नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन, यानी कि फास्फोरस, ठीक है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर।
क्वेश्चन नंबर तिरसठ कह रहा है फ्लेरिस माइनर खरपतवार को कम करने में कौन सा फसल चक्र सहायक होता है? ठीक है, फ्लेरिस माइनर जिसको क्या कहते हैं, गेहूं का मामा भी कहा जाते हैं, गुल्ली का डंडा भी कहते हैं, ठीक, गेहूंसा भी कहते हैं। ठीक है, तो खरपतवार को कम करने में कौन सा फसल चक्र सहायक होता है? धान के साथ गेहूं बोएं, गेहूं मक्का और गेहूं, उसके बाद धान आलू गेहूं और अरहर और आलू, इन चारों ऑप्शनों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अरहर के साथ आलू, ये फसल चक्र अगर अपनाएंगे तो ये फ्लेरिस माइनर कम हो जाएंगे। ठीक है, खरपतवार जो होते हैं, तो फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ पर। चौंसठ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, यदि उत्तरी भारत में मानसून जुलाई और अंतिम सप्ताह में विलंब से आता है तो किस फसल की बुआई की जानी चाहिए? काफ़ी इजी और आसान क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इस प्रकार के क्वेश्चन आने की संभावना भी रहती है टीजीटी और पीजीटी में, काफ़ी बार ये क्वेश्चन देखा गया है ना। उसके बाद इसमें देख सकते हैं पहला ऑप्शन है मूंगफली, दूसरा है धान है, तीसरा है सोयाबीन, चौथा ऑप्शन बाजरा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी फोर्थ वाला बाजरा। ठीक है, अगर मानसून देरी से विलंब से आता है तो कौन सी फसल बोएंगे? बाजरा बोते हैं। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ पर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ कह रहा है टिक्का रोग लगता है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टिक्का रोग किस में लगता है, कौन सी फसल में लगता है? कपास में, सरसों में, मूंगफली में, गन्ना में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मूंगफली के अंदर टिक्का डिजीज लगता है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर छाछठ, क्वेश्चन नंबर छाछठ कह रहा है उत्पादन प्रक्रिया में दीर्घकाल में कुल आय होनी चाहिए, चल लागत से अधिक, अचल लागत से अधिक, कुल लागत से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड वाला कुल लागत से अधिक। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर। क्वेश्चन नंबर सड़सठ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा म्यूरेट ऑफ पोटास कहलाता है? ठीक है, potassium nitrate, potassium chloride, potassium sulphate या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पोटेशियम क्लोराइड को, केसीएल को क्या कहते हैं, म्यूरेट ऑफ पोटास कहलाता है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ। क्वेश्चन नंबर अड़सठ कह रहा है किस बैंक का संबंध भारत की कृषि एवं ग्रामीण वित्त की आवश्यकता आवश्यकताओं तक ही सीमित रहता है? एसबीआई का, एफ आई एफ सी का, नाबार्ड का या आरबीआई का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन नाबार्ड का। ठीक है, थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर कह रहा है कि उस गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम को बताइए जिसमें बैंक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। M N P, I R D P, R B Y, J R Y. ठीक है, इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा आई आर डी पी, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम इस बैंक के द्वारा चलाया गया था या महत्वपूर्ण भूमिका ये बैंक निभाया था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्तर, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था, ठीक है। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? 1945 में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ उनचास में या उन्नीस सौ उनतालीस में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड वाला, उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। उन्नीस सौ उनचास को क्या होता, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर कह रहा है, कृषि की अल्प अवधि साख की आवश्यकता का निर्धारण निम्नलिखित में से निम्नलिखित को ध्यान में रख कर किया जाता है। पहला ऑप्शन है विभिन्न फसलों के अंतर्गत क्षेत्रफल, दूसरा चालू वर्ष में किया गया फसल व्यय, तीसरा ऑप्शन है फसलों उत्पादन के लिए संतृप्त व्यय कारकों की आवश्यकता की मात्रा, चौथा ऑप्शन है संतृप्त व्यय कारकों की आवश्यकता मात्रा चालू वर्ष के लिए किया गया फसल व्यय। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि चालू वर्ष में किया गया फसल व्यय, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत वाणिज्य बैंक कौन सा है? Reserve Bank of India, Central of Bank of India, State Bank of India, Bank of India. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिहत्तर। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर कह रहा है स्ट्रिप का परीक्षण किस बीमारी के लिए किया जाता है? क्षय रोग के लिए, गलघोटू के लिए, दुग्ध ज्वर के लिए और थनैला रोग के लिए। तो इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा जिसका प्रयोग हम स्ट्रिप का परीक्षण के लिए किया जाता है। तो थनैला रोग जो होता है तो इसमें क्या होता है, स्ट्रिप का परीक्षण के लिए प्रयोग में लिया जाता है। इसमें छिछड़े पड़ जाते हैं, थक्के नुमा दूध हो जाता है, तो ये थनैला की बीमारी है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कह रहा है मक्खन में सुगंध के लिए उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है? डाइस्ट्रिल, साइट्रेट या साइट्रिक अम्ल या लैक्टिक अम्ल। तो मक्खन में जो सुगंध आती है किसके लिए आती, किसके कारण आती है वो ये आपको बताना है। डाई एसिटिल के कारण आती है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कह रहा है प्रशीतन इकाई में दूध को किस तापक्रम पर ठंडा एवं भंडारित किया जाता है? चार से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, दो आठ से दस डिग्री सेंटीग्रेड, दस से बारह डिग्री सेंटीग्रेड, उसके बाद बारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि चार से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में उत्पन्न पदार्थ है, ठीक है, आपको बताना प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न पदार्थ कौन सा है। पहला ऑप्शन कार्बन डाइऑक्साइड और भोज्य पदार्थ, दूसरा शर्करा और ऑक्सीजन, तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, चौथा चौथा ऑप्शन है फॉर्मेल्डिहाइड और नाइट्रोजन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छिहत्तर का, यानी कि शर्करा और ऑक्सीजन, ये प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होने वाले पदार्थ होते हैं। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर कह रहा है यूकैरियोटिक कोश में पाया जाता है। ठीक है, आपको बताना है यूकैरियोटिक जो कोशिका होती है उसमें क्या पाया जाता है। केंद्रक झिल्ली पाया जाता है, केंद्रकीय झिल्ली नहीं होती है, या केंद्रीय झिल्ली हो सकती है और नहीं भी हो सकती है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि केंद्र केंद्रकीय झिल्ली होती है। ठीक है, इसमें पाई जाती है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर कह रहा है हवा द्वारा मृदा अपरदन किस राज्य में सबसे अधिक होता है? उत्तर प्रदेश में, पश्चिम बंगाल में, हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में। सबसे इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है जो एग्जामों में आने की अच्छी संभावना इसकी बन सकती है। इसका आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ ऑप्शन एकदम सही आंसर है। आप लोग जानते ही हैं कि हवा द्वारा मृदा अपरदन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? राजस्थान में होता है, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपरदन इसका निर्माण होता रहता है। ठीक है, उसके बाद जलडाल विधि का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, जलडाल विधि का प्रयोग करते हैं, कहाँ पर करते हैं? पहला ऑप्शन है मृदा में संपूर्ण नाइट्रोजन की मात्रा ज्ञात करने में, दूसरा है मृदा में संपूर्ण फास्फोरस की मात्रा ज्ञात करने में, तीसरा ऑप्शन है मृदा में संपूर्ण पोटाश की मात्रा ज्ञात करने में, चौथा ऑप्शन है मृदा में संपूर्ण जैविक पदार्थ की मात्रा ज्ञात करने में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि मृदा में संपूर्ण नाइट्रोजन की मात्रा ज्ञात करने के लिए जलडाल विधि का प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अस्सी पर। क्वेश्चन नंबर अस्सी करें मृदा में जीवाश्म पदार्थ की मात्रा ज्ञात करने के लिए जीवाश्म कार्बन की मात्रा को कारक से गुणा करते हैं। ठीक है, किससे गुणा करते हैं अगर हमको कार्बन की मात्रा ज्ञात करना है तो। तो पहला ऑप्शन है वन पॉइंट आठ, वन पॉइंट एट टू फोर, दूसरा ऑप्शन है one point eight zero zero, one point seven two four, उसके बाद चौथा ऑप्शन है वन पॉइंट एट थ्री फोर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन है one point seven two four से गुणा करते हैं, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यासी कह रहा है मृदा के काया पलट में सहायक होता है। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इसके बारे में अच्छे तरीके से जानते हैं। काया पलट के लिए किसका जाना जाता है? किसान के मित्र के नाम से भी जाना जाता है इसको। हाथी तो होगा नहीं, ठीक है, ये भी नहीं है, बिल्ली भी नहीं होगा, तो केचुआ जो होता है ये काफ़ी, इसको काया पलट के नाम से एक किसान का मित्र का भी कहलाता है। ये थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी पर। क्वेश्चन नंबर बयासी यानी कि इसको सूची वन को सूची टू से मिलाप करना है। यहाँ पे सूची वन है, यहाँ पे सूची टू है, ठीक है, इन दोनों को मिलान करना है। तो देखते हैं किसके साथ, एक तरफ दिया धान का रोग, एक तरफ रोग का कारक, ठीक है, जैसे झोंका रोग है, जीवाणु द्वारा होता है, विषाणु द्वारा होता है, फफूंद द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें पहला झोंका रोग किसके कारण होता है? झोंका रोग हो जाएगा यानी कि फंगस के कारण होता है, थर्ड ऑप्शन के साथ जाएगा। उसके बाद धारी रोग, धारी रोग बैक्टीरियल डिजीज है ना, इसमें फर्स्ट के साथ जाएगा। उसके बाद खैरा रोग, खैरा रोग के बारे में आप लोग जानते ही हैं किसके द्वारा होता है, ये जेड एन की कमी के कारण होता है, ठीक है, फोर्थ पे जाएगा। और टुंगरू डिजीज कैसा वायरस डिजीज है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरासी पर। क्वेश्चन नंबर तिरासी करा, हरी खाद के लिए प्रयुक्त फसल है, एक दलीय, द्विदलीय, तिलहन और इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा द्विदलीय जो होती है हरी खाद के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौरासी, कंपोस्ट कहते हैं, कंपोस्ट किसे कहते हैं? कार्बनिक पदार्थ को, गोबर की खाद को, या कृत्रिम संश्लेषण गोबर की खाद को, या मिश्रित उर्वरकों को। तो कंपोस्ट खाद किसे कहते हैं मेरे दोस्त? ये कहा जाता है कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं सड़गड़ कर बनते होंगे कंपोस्ट खाद कहा जाता है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचासी पर। क्वेश्चन नंबर पचासी कह रहा है गेहूं में यदि एक ही सिंचाई दी जाए तो कब देते हैं? कल्ले निकलने पर, कल्ले की कल्ले की अधिकतम सीमा पर, या पौधे की लंबाई बढ़ने पर, या कभी भी दे सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा या कल्ले निकलने पर, अगर एक सिंचाई देना है तो कल्ले निकलने पर एक सिंचाई दी जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छियासी कह रहा है नाबार्ड की स्थापना कब, कौन से वर्ष में की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पचासी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो छियासी का सेकंड वाला एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तासी पर। क्वेश्चन नंबर सतासी करा है धान की रोपाई के लिए सतह से उपयुक्त गहराई होना चाहिए, दस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर या पंद्रह सेंटीमीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठासी। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी करा है गाय की दुधारू नस्ल है, इसमें से बताना गाय की दुधारू नस्ल कौन सी है? साहिवाल हो गया, कांकरेज हो गया, नागौर हो गया और थारपारकर हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि साहिवाल जानते हैं दुधारू गाय होती है, सबसे अच्छा दूध देती है, सबसे मीठा भी गाय का, इसी गाय का दूध होता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नवासी पर। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है जीवाश्म की सक्रियता से, ठीक है, जीवाश्म की सक्रियता से क्या होता है? मृदा में लवणता बढ़ती है, मृदा में कार्बनिक पदार्थ का निर्माण होता है, मृदा में क्षारीयता बढ़ती है और मृदा अम्लता बढ़ती है। तो जीवाश्म की सक्रियता से क्या होता है, ऐसी कौन सी प्रक्रिया होती है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें मृदा की अम्लता बढ़ती है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे। क्वेश्चन नंबर नब्बे कह रहा है भारत में अधिक सिंचाई वाला प्रांत कौन सा है? उत्तर प्रदेश, पंजाब है, आंध्र प्रदेश है, बिहार है। तो सबसे अधिक सिंचाई वाला प्रांत कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा पंजाब, ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यानवे पे।
क्वेश्चन नंबर इक्यानवे कह रहा है धान की फसल में हिप्सा की रोकथाम के लिए एंडोसल्फान पैंतीस ईसी की कितने लीटर कितने लीटर मात्रा को पानी में मिलाकर छिड़काव किया जाना चाहिए? पहला ऑप्शन एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर या डेढ़ लीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि एक लीटर मात्रा में छिड़काव किया जाता है एंडोसल्फान पैंतीस ईसी को, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बानवे, क्वेश्चन नंबर बानवे कह रहा है धान का बंका कीट की रोकथाम के लिए प्रति हेक्टेयर दस प्रतिशत बी एस सी चूर्ण, ठीक है, कौन सा बी एस सी चूर्ण कितने किलोग्राम कीटनाशक की आवश्यकता होती है? पच्चीस किलोग्राम, दस किलोग्राम, बीस किलोग्राम या पंद्रह किलोग्राम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पच्चीस किलोग्राम आवश्यकता होती है एक हेक्टेयर के लिए बीएससी की, ठीक है, धान में जो बंका कीट लगता है उसकी रोकथाम के लिए। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है धूल किस माह में कम गिरती है? ठीक है, धूल किस माह में कम गिरती है? जुलाई में, नवंबर में, मई में या जून में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जुलाई के महीना में धूल जो होती है कम गिरती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौरानवे, मैदानी भागों में वनों का हिस्सा है पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट या आठ परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी मैदानी भागों में वनों का हिस्सा कितना है, सात परसेंट है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंचानवे। क्वेश्चन नंबर पंचानवे कह रहा है बीजीए, ठीक है, जिसको ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से जाना जाता है, जैव उर्वरक का मुख्य इस्तेमाल होता है मक्का में, ज्वार में, चावल में या बाजरे में। तो आप लोग जानते हैं बीजीए का प्रयोग सिर्फ होता है धान की फसल में, ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे पे। क्वेश्चन नंबर छियानवे कह रहा है भारत में उत्पाद नहीं हो, हो रहा है, ठीक है, आपको बताना है भारत में उत्पाद नहीं हो रहा है किसका? इंसुलिन का, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन का या अल्फा इंटरफेरॉन का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंसुलिन का, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तानवे। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे कह रहा है रक्षक फसलें कहलाती हैं, ठीक है, रक्षक फसलें कौन सी कहलाती हैं? गन्ना, आलू, गेहूं, सरसों, मक्का, पटसन और आलू और मूली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि रक्षक जो फसलें होती हैं गन्ना और पटसन कहलाती हैं, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे कह रहा है विभिन्न ऊंचाइयों वाली फसलों फसलें एक साथ उगाई जाने पर क्या कहलाती हैं? सहचर खेती, समांतर खेती, बहुमुखी खेती या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड वाला बहुमुखी खेती, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे पे।
क्वेश्चन नंबर 99, सिनर्जेटिक खेती का उदाहरण है। ठीक है, आपको बताना सिनर्जेटिक खेती का उदाहरण कौन सा है। गन्ना और आलू, मक्का और उड़द, गेहूं और सरसों, उपयुक्त में से सभी। तो सिनर्जेटिक खेती का उदाहरण सिंपल सा है, गन्ना और आलू। ठीक है, ऐसी खेती को सिनर्जेटिक खेती कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 100, राष्ट्रीय जैव उर्वरक विकास केंद्र स्थापित किया गया लखनऊ में, हैदराबाद में, गाजियाबाद में, बेंगलोर में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि गाजियाबाद में, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 101। क्वेश्चन नंबर 101 कह रहा है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, 1909 में, 1919 में, 1929 में, 1939 में, यानी कि ICAR यहाँ पे पूछ रहा है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी? 16 जुलाई 1929 को की गई थी। इसमें थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 102, क्वेश्चन नंबर 102 कह रहा है CSSRI, ठीक है, CSSRI स्थित है, कहाँ पर स्थित है? हिसार में, करनाल में, दिल्ली में या जोधपुर में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 102 का, यानी कि करनाल के अंदर स्थित है। ठीक है, CSSRI। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 103 पर। क्वेश्चन नंबर 103 कह रहा है गन्ने में चीनी की औसतन मात्रा मिलती है 10%, 38%, 40% या 45%। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गन्ने में चीनी की मात्रा कितनी पाई जाती है? 10% पाई जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 104 कह रहा है चूना के द्वारा किस भूमि में सुधार किया जा सकता है? क्षारीय भूमि में, अम्लीय भूमि में या उदासीन भूमि या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अम्लीय भूमि को चूने के द्वारा सुधार सुधारा जा सकता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड वाला। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 105 कह रहा है भारत के प्रथम राष्ट्रपति के नाम पर किस राज्य में कृषि विश्वविद्यालय स्थित है? बिहार में, झारखंड में, उत्तर प्रदेश में या पंजाब में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बिहार के अंदर प्रथम भारत के जो राष्ट्रपति थे उनके नाम पर विश्वविद्यालय कृषि से खोला गया है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 106 पर। क्वेश्चन नंबर 106 कह रहा है भारत में किस प्रदेश में ऊपर मृदाओं का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? ठीक है, तो इसमें से बताइए, ऊपर नहीं है, सॉरी ऊसर लिखा हुआ है। भारत में किस किस प्रदेश में ऊसर मृदाओं का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? मध्य प्रदेश में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में या महाराष्ट्र में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊसरी भूमि सबसे ज़्यादा जो है उत्तर प्रदेश को देखने को मिलती है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 107 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? ठीक है, असत्य ढूंढना है इसमें से चार ऑप्शन में से। एक तरफ दिया है तत्व की कमी, दूसरा दिया सूचक पौधा। तो पहला है नाइट्रोजन, इसमें नाइट्रोजन देखेंगे, नाइट्रोजन फूलगोभी का सूचक पौधा है जी, एकदम करेक्ट आंसर है। उसके बाद फास्फोरस राई का सूचक है जी, एकदम सही है ये भी। पोटास किस आलू का सूचक है जी, एकदम सही है। उसके बाद कैल्शियम क्या चुकंदर का सूचक है? नहीं जी, एकदम गलत है। तो ये जो फोर्थ ऑप्शन है ये गलत माना गया है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ वाला। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 108 पर। क्वेश्चन नंबर 108 कह रहा है ढाल के विपरीत मृदा कटाव को रोकने वाली मृदा कटाव, ये जिसको मृदा क्षरण कहते हैं, को बढ़ाने वाली मृदाओं को पट्टियों में खेती करना क्या कहलाता है? कंजर्वेशन क्रॉपिंग कहलाता है या कंटूर क्रॉपिंग कहलाता है, ले फार्मिंग कहलाता है या कंटूर स्ट्रिप कर कंटूर स्ट्रिप क्रॉपिंग कहलाती है। ठीक है, तो 108 का आप बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऐसी खेती को क्या कहते हैं? कंटूर स्ट्रिप क्रॉपिंग कहा जाता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, किस प्रकार की? ढाल के विपरीत मृदा कटाव को रोकने वाली तथा मृदा कटाव को बढ़ाने वाली मृदाओं की पट्टियों में खेती करना क्या कहलाता है? कंटूर स्ट्रिप क्रॉपिंग कहलाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 109, 109 नंबर कह रहा है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान स्थित है वाराणसी में, कोच्चि में, मुंबई में या जयपुर में। तो सिंपल सा आंसर है इसका, वाराणसी में ये भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना किया गया है। ठीक है, यहाँ पर है वेजिटेबल रिसर्च सेंटर। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 110 पर। क्वेश्चन नंबर 110 कह रहा है आलू को खेत और भंडारण दोनों में हानि पहुंचाने वाली कीट कौन सा है। ठीक है, ऐसा बताना है कीट का नाम जो आलू को खेत में भी हानि पहुंचाता है और भंडारण कर, जब भंडारण कर देते हैं गोदामों में तो उस समय भी हानि पहुंचाता है। तो ऐसे कीट का नाम बताना है। तो ऐसे कीट को क्या कहते हैं? आलू का स्लब कहते हैं, कटुआ कीट कहते हैं, फुदका कीट कहते हैं या एपी एपी लेवना भृंग कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि आलू का स्लब कहते हैं। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 111। क्वेश्चन नंबर 111 कह रहा है नाबार्ड एक संस्थान है। ठीक है, आपको बताना नाबार्ड एक संस्थान है किसकी? सामाजिक संस्था है, राजनीतिक है, आर्थिक है या गैसिक है। तो यह एक प्रकार की आर्थिक, ठीक है, आर्थिक संस्थान है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 112 पर। क्वेश्चन नंबर 112 कह रहा है कि भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? गोविंद बल्लभ पंत कृषि तकनीकी विश्वविद्यालय, दूसरा पंजाब कृषि विश्वविद्यालय, तीसरा है विधान चंद्र कृषि विश्वविद्यालय, चौथा केरल कृषि विश्वविद्यालय। तो भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय क्या था? गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 113, 113 नंबर क्या कह रहा है? हिंडेन हंगर का संबंध है। ठीक है, हिंडेन हंगर का संबंध है किससे? पानी की कमी से, तत्वों की कमी से, प्रकाश की कमी से या इनमें से कोई नहीं। तो 113 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि तत्वों की कमी को क्या कहते हैं? हिंडेन हैंगर कहा जाता है। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 114 पर। क्वेश्चन नंबर 114 कह रहा है निम्नलिखित में से सुमेलित करना है। ठीक है, एक तरफ दिया है रोग का कारक, दूसरा है रोग का नाम। ठीक है, एक तरफ क्या दिया है, रोग का कारक दिया है, दूसरा रोग का नाम दिया है। जैसे आलू का, आलू किसके द्वारा लगता है ये आपको बताना है। आलू लगता है, नहीं सॉरी, जीवाणु, जीवाणु रोग किसमें लगता है, कपास का एंथ्रेक्नोज जो है ये जीवाणु द्वारा होता है, ये थर्ड के साथ चला जाएगा। विषाणु वाला रोग आप बताइए, विषाणु वाला हो जाएगा यानी कि तंबाकू का मोजेक रोग किससे होता है, विषाणु द्वारा होता है। उसके बाद नेमेटोड्स किसके द्वारा होता है, तो नेमेटोड्स गेहूं का सेहू जो होता है ये नेमेटोड्स होता है। उसके बाद कवक जो होता है, फंगस जो होता है, ये आलू का झुलसा रोग जो है फंगस के कारण होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि तीन, चार, दो और एक, ठीक है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 115 पर। क्वेश्चन नंबर 115 भी उसी प्रकार एक तरफ फसल दिया है, एक तरफ प्रमुख खरपतवार, ठीक है, सही कोड का चयन करना है आपको, ठीक है, ये बताना है कौन सी फसल का कौन सा प्रमुख खरपतवार है। पहला गेहूं का देखते हैं, गेहूं का फ्लेरिस माइनर जिसको गेहूं के मामा और गुल्ली डंडा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये थर्ड के साथ चला जाएगा। धान का प्रमुख कीट खरपतवार कौन सा हो जाएगा, सावा जो होता है ये प्रमुख खरपतवार धान का हो जाएगा। शरद गन्ना का प्रमुख खरपतवार क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मोथा हो जाएगा, ठीक है। और बरसीम का कासनी, ये आप लोग जानते हैं। तो यानी कि इसका थर्ड, फर्स्ट, फोर्थ और उसके बाद टू, यानी कि तीन, एक, चार, दो, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 116 पर। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है वीडियो तो अधिक से अधिक शेयर करने की कोशिश करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 116। 116 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन गलत है, ठीक है। पहला ऑप्शन है मुर्गी का औसतन आयु 15 वर्ष, दूसरा गाय का औसतन आयु 20 से 25 वर्ष, तीसरा ऑप्शन है बकरी की औसतन आयु 8 से 10 वर्ष, चौथा ऑप्शन है सुअर की औसतन आयु 17 वर्ष। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसमें गलत कथन छांटना है, यानी कि तीन ऑप्शन इसमें सही है और एक ऑप्शन इसमें गलत है। तो यानी कि बकरी की औसतन आयु 8 से 10 वर्ष नहीं होती, ये गलत हो जाएगा। बाकी मुर्गी की औसतन आयु 15 वर्ष, उसके बाद गाय की औसतन आयु 20 से 25 वर्ष और सुअर की औसतन आयु 17 वर्ष, ये तीनों सही हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड वाला। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 117। क्वेश्चन नंबर 117 का निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पे भी गलत था, ठीक है, ये आप याद रखना है। उसके बाद यानी कि तीन सही होंगे, एक गलत होगा। पहला ऑप्शन है बकरी का ब्याना बच्चा देना यानी कि किडिंग कहलाता है। दूसरा है टर्की मुर्गी का अंडा देना हैचिंग कहलाता है। तीसरा कुतिया का बयाना हैम्पिंग कहलाता है या सूरी का बयाना लैम्बिंग कहलाता है। तो इन चारों से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सूरी का बयाना लैम्बिंग नहीं कहलाता है, ये एकदम गलत हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपका बकरी का बयाना इसमें किडिंग कहते हैं, मुर्गी के अंडे से बच्चे निकालने को हैचिंग कहते हैं, और कुतिया का बयाना ये हैपिंग कहलाता है, ठीक है। ये तीनों सही हैं, ये गलत है फोर्थ ऑप्शन इसका। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 118 पर।
क्वेश्चन नंबर 118 कह रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पर कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कि तीन सुमेलित हैं और एक इसमें से गलत ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है गाय के दूध में पीलेपन का कारण कैरोटीन और जेंथोफिल पिगमेंट की उपस्थिति। दूसरा है लाडो या उड़ो लड़ो या उड़ो हार्मोन्स एल्ड्रेनिन। तीसरा ऑप्शन है पशुओं में मिल्क फीवर कैल्शियम की कमी के कारण। चौथा ऑप्शन है स्कर्वी के कारण विटामिन सी की अधिकता। ठीक है, विटामिन सी की अधिकता के कारण नहीं होता है, यहाँ पे विटामिन सी की कमी के कारण होता है। ठीक है, यहाँ पे गलत दिया है, कमी के कारण होता है, ये आप याद रखेंगे। तो हमारा करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, बाकी ये तीनों हमारे ऑप्शन एकदम सही हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 119। क्वेश्चन नंबर 119 कह रहा है घेंगा यानी कि ग्वाइटर जिसको नाम से जाना जाता है इंग्लिश में, रोग किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है। ठीक है, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, एड्रीनिन या पिट्यूटरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थायराइड ग्रंथि के बढ़ने के कारण घेंगा रोग हो जाता है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 120 पर। क्वेश्चन नंबर 120 कह रहा है भैंस में यौना आरंभ किस आयु में होता है। ठीक है, यौना आरंभ किस आयु में होता है, 24 से 30 माह में, 18 से 24 माह में, 27 माह में या 30 माह में। यानी कि भैंस जो होती है किस समय प्रजनन योग्य हो जाती है। ठीक है, कौन कौन सी उम्र में या कितने माह में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 30 माह में युवा हो जाती है, यौना आरंभ आ जाता है इसका 30 माह में। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 121, इस इनमें से कौन सा सामाजिक संस्था है। ठीक है, इसमें से बताना कौन सा एक सामाजिक संस्था है, ग्राम पंचायत, ग्रामीण पाठशाला, विवाह और सहकारी संस्था। चारों में से बताइए कौन सा एक सहकार सामाजिक संस्था है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विवाह। विवाह एक सामाजिक संस्था है। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 122। क्वेश्चन नंबर 122 कह रहा है प्रसार में किस प्रकार के संपर्क सर्वाधिक प्रभावशाली होता है? सामुदायिक संपर्क, व्यक्तिगत संपर्क, समूह संपर्क या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि व्यक्ति संपर्क, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 123 पर। क्वेश्चन नंबर 123 कह रहा है दूरदर्शन निम्नलिखित में से किस प्रकार की शिक्षण सामग्री में आता है? दृश्य सामग्री और श्रव्य दृश्य दोनों, या श्रव्य सामग्री या इनमें से कोई नहीं। तो जानते हैं दूरदर्शन यानी कि टेलीविज़न को हम देख भी सकते हैं, सुन सकते हैं, तो ये हमारा आ जाएगा श्रव्य और दृश्य सामग्री में आ जाता है। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 124। क्वेश्चन नंबर 124 कह रहा है राष्ट्रीय प्रसार सेवाएं शुभारंभ होने का वर्ष है 1950, 1953, 1957, 1983। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 124 का, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय प्रसार सेवाएं शुभारंभ किया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 125, जो कि आज की हमारी 125 क्वेश्चनों की जो सीरीज थी प्रैक्टिस सेट को ये तीन, ठीक है। इसमें 125 क्वेश्चन हम करवा रहे हैं TGT PGT के, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। चलिए आज का ये लास्ट सवाल रहेगा हमारा। जब भूमि का ढलान अधिकतर ऊंची नी, ऊंचा नीचा हो तब सिंचाई का कौन सा तरीका अधिक अधिक क्षमतावान होता है, ठीक है। अगर क्या होता है, भूमि ऊंची नीची होती है तो सिंचाई की सबसे अच्छी तरीका कौन सा उसमें प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। सतह तरीका, छिड़काव तरीका या भूमि के अंदर पानी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छिड़काव विधि के द्वारा या फुहारा या ड्रिप ड्रिप इरिगेशन या स्प्रिंकलर मेथड का प्रयोग इसमें लाया जाता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड। तो आज की सीरीज हमारी 125 क्वेश्चनों के प्रैक्टिस सेट जो TGT PGT के लिए हम करवा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो यहीं समाप्त हुई। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए। सभी लोगों को धन्यवाद।